4 मार्च रात साढ़े ग्यारह बजे के आसपास एसएससी एक notification जारी करती है, जो notification SSC CPO पोस्ट के लिए होती है, जिसमें टोटल पोस्ट इकतालीस सौ सतासी होता है। अब इस पोस्ट के इंतजार में बहुत सारे लोग थे कि सर कब इसका notification आएगा, कब इसका notification नहीं आएगा। notification में खासकर लेट हुआ हो, लेकिन एसएससी का जो exam date है कैलेंडर के हिसाब से वही रहने वाला है। notification डिले का कारण सारे लोगों को पता है कि ओटीआर का रजिस्ट्रेशन था, नया नया आपका वेबसाइट लॉन्च होना था, ये सारा का सारा रीजन था। तो आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं पूरा का पूरा SSC CPO 2022 और SSC cpo 2023 के पेपर के कंपैरिजन के बारे में। कंपैरिजन करेंगे पेपर का कि सर किस तरीके से क्वेश्चंस पूछा गया था और क्या-क्या सवाल आए थे और क्या-क्या सवाल डिफरेंस था दोनों 22 और 23 वाले में, अब कैसा सवाल आएगा, इन सारे बातों के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि यहां जो आप लोग, जो कैंडिडेट्स हैं, जो लोग स्टूडेंट्स हैं, जो लोग तैयारी कर रहे हैं, वो दो तरीके के कैंडिडेट्स होते हैं। एक जो कैंडिडेट्स होते हैं वो जिनका तैयारी, जिनका तैयारी जो है वो पहले से कंप्लीट हो गया होता है, ठीक है। अब जिनका तैयारी पहले से जो कंप्लीट हो गया होता है वो क्या करते हैं, वो या तो अब रिवीजन करते हैं या फिर मॉक टेस्ट पे काम कर रहे होते हैं। दो ही चीज़ उनके पास बचता है कि जो जो हमारा चैप्टर कमज़ोर है या फिर जो जो हमारा चैप्टर स्ट्रांग है उसका रिवीजन करना और उस पर मॉक टेस्ट लगाना, ठीक है। दूसरा क्या कि जो लोग अभी से तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं, जो लोग अभी से तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं वो लोग भी अब 60 डे प्लान को लेकर चलेंगे कि सर 60 दिन का strategy क्या होगा। खैर उस पर भी हम लोग बात करेंगे, उसका भी वीडियो एक लाएंगे पूरा का पूरा किस तरीके से प्लान होना चाहिए, क्या-क्या चैप्टर इंपॉर्टेंट है, कौन-कौन से तरह के सवाल पूछे जाते हैं और सवाल का लेवल क्या होता है। लेकिन सबसे पहले बात है कि सारे एग्जामिनेशन का तैयारी करने से पहले, खासकर मैं SSC CPO की, के बारे में बात करूं, इसके क्वेश्चंस और, क्वेश्चंस ऑफ लेवल को जो परखना जो होता है ना, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। आपको तैयारी करने से पहले क्वेश्चंस ऑफ लेवल को परखना पड़ेगा, सर किस तरीके से हमारे पास पीवाईक्यू क्वेश्चंस पूछे गए हैं या फिर हमारा तैयारी किस तरीके का और किस तरीके से हमसे आगे भी सवाल आपसे पूछे जाने वाले हैं। तो मैं आपको बता दूं कि सर 2022 और 2023 को लेकर हम लोग कंपेयर कर रहे हैं, जो भी नंबर ऑफ क्वेश्चंस था, जो भी रीजनिंग का जो मेनली क्वेश्चन था और किस चैप्टर से ज़्यादातर क्वेश्चंस आए थे, इन सारे बातों के बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं। अगर आप लोग देखेंगे तो ये जो क्वेश्चंस का लेवल आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये जो क्वेश्चंस है ये आपका एनालॉगी से रिलेटेड है, एनालॉगी से रिलेटेड है। और जितने भी चैप्टर से सवाल पूछे जाएंगे वो उन सारे चैप्टर्स को हम लोग लिखेंगे कि सर 22 में जितने चैप्टर पूछे गए हैं और 23 में जितने चैप्टर पूछे गए हैं उसके बीच में डिफरेंस क्या है और कौन से चैप्टर से ज़्यादा सवाल आपसे पूछे गए हैं, ठीक है।
उसके बाद अगर देखेंगे यहाँ पे जो 23 में हमसे पूछा गया है भाई, ये आपका 22 का सवाल है और ये आपका 23 का सवाल है, ठीक है। इसमें आपका मैथमेटिकल ऑपरेशन पूछा गया है जो पूरा का पूरा बॉडमा से रिलेटेड होता है। क्या पूरा का पूरा मेरे भाई बॉडमा से रिलेटेड होता है? जिन लोगों की कैलकुलेशन अच्छी है, जिन लोगों का टेबल अच्छा है, स्क्वायर अच्छा है, क्यूब अच्छा है, वो लोग बड़ा आसान तरीके से इन सारे प्रश्न को बना लेते हैं। खैर बात करें हम लोग एनालॉजी के बारे में, तो एनालॉजी में सबको पता है कि 3 से 4 तरीके का टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस होता है। सबसे जो पहला होता है वो आपका लेटर बेस्ड होता है, ठीक है। दूसरा जो होता है वो आपका नंबर बेस्ड होता है और सिमिलर एनालॉजी बेस्ड क्वेश्चंस आपसे पूछा जाता है, ठीक है। अब ये सिमिलर एनालॉजी बेस्ड क्वेश्चन होता क्या है, इसके बारे में आपको जानना थोड़ा जरूरी है कि आपका एक ब्रैकेट में कुछ नंबर्स दे दिया जाएगा, फिर ब्रैकेट में कुछ नंबर्स दे दिया जाएगा और फिर आपको with the help of option देखना पड़ेगा कि सर कौन सा ऑप्शन इस दोनों पैटर्न से मैच करता है। तो ये पैटर्न आपको देखना पड़ेगा और खासकर इस क्वेश्चन में ये बात बहुत जरूरी है कि सर इस क्वेश्चन का पैटर्न किसी और क्वेश्चन से मैच नहीं करता है। मतलब आपको टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस देखना पड़ेगा, जितने तरीके के सवाल होते हैं उतना सवाल आपको देखना पड़ेगा। कोई भी सवाल किसी से मैच नहीं करता क्योंकि सब में अलग-अलग तरीके के मैथमेटिकल ऑपरेशन लगाए जाते हैं, ठीक है। अच्छा, ये भी सवाल थोड़ा सा लेंदी हो जाता है। अब 23 वाले में क्या था कि मैथमेटिकल ऑपरेशन का जो सवाल था वो तीन-तीन सवाल पूछा गया था। अगर सब सारे शिफ्ट को मिला दिया जाए तो 2 से 3 सवाल मिनिमम आपके इस चैप्टर से थे, ठीक है। एनालॉजी से भी सवाल थे, वो आपका 2 से 3 सवाल लगभग सारे शिफ्ट में मिलाकर आपसे पूछा गया था, ठीक है। दूसरा, अगर हम लोग आते हैं यहाँ पे, देखो इसी के बारे में मैं बात कर रहा था उस टाइम कि सिमिलर एनालॉगी बेस्ड जो आपका सवाल होता है यही होता है आपका। इसमें दो तरीके के पैटर्न आपको दिए जाते हैं, इस दोनों पैटर्न को आपको पकड़ना है और पकड़ के उसमें क्या अरेंजमेंट किया गया है उसी अरेंजमेंट के हिसाब से अब हम लोग यहाँ पे ऑप्शन को ढूंढेंगे और जो ये पैटर्न फॉलो करेगा वही सेम पैटर्न वाला ऑप्शन आपका सही होने वाला है, ठीक है। ये 22 में पूछा गया सवाल था, ठीक है। अब 23 में जो सवाल, जो बहुत सारा चैप्टर है वो जो पूछा गया आपका, ये आपका डाइस से रिलेटेड है, ठीक है। और डाइस में भी कौन सा, ओपन डाइस से रिलेटेड है। खैर ये सवाल काफी आसान होता है लेकिन डाइस भी आपसे पूछा गया है। तो अभी तक एनालॉजी, मैथमेटिकल ऑपरेशन याद रखना, ठीक है। कमेंट करना अगर पॉसिबल हो तो जो जो चैप्टर यहाँ मैंने काउंट कराया या मैं काउंट कराऊंगा उन सारे चैप्टर का आपको पूरा का पूरा कमेंट बॉक्स में नाम भी लिख देना है, क्योंकि जो भी बच्चे अगर बाद में वीडियो देखें तो वो थोड़ा सा देखें कि सर कौन कौन सा चैप्टर हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी सारा चैप्टर मैं ही आपको पढ़ाने वाला हूँ। दूसरा, अगर हम लोग बात करते हैं कि सर फिर से देखिए कि फिर से आपका मैथमेटिकल ऑपरेशन यहाँ भी दिया गया, क्या किया गया है आपका, यहाँ भी मैथमेटिकल ऑपरेशन दिया गया है, ठीक है। और यहाँ भी आपका मैथमेटिकल ऑपरेशन है, मतलब मैथमेटिकल ऑपरेशन से मैंने पहले ही कहा है कि सर 2 से 3 सवाल जो मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल थे वो सारे के सारे सवाल आपसे यहाँ पे पूछे गए। ये भी सवाल काफ़ी बेहतरीन है अपने आप में, ये भी सवाल काफ़ी बेहतरीन है अपने आप में, ठीक है। चलिए उसके बाद आते हैं यहाँ पे जो क्वेश्चंस है ये आपका कोडिंग डिकोडिंग से सवाल रिलेटेड भी पूछा गया, मतलब कोडिंग डिकोडिंग भी पूछा जाना है। क्या करना है, कोडिंग डिकोडिंग भी पूछा जाना है। और फिर से यहाँ देखोगे तो फिर से आपका मैथमेटिकल ऑपरेशन का सवाल है, जैसा कि मैंने आपको बताया था। तो कोडिंग डिकोडिंग एक और नया चैप्टर अरेंज हो गया। अब यहाँ देखना, ये जो एक चैप्टर है जिसको आप कहते हैं सीरीज कहते हैं, मतलब श्रृंखला कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं मेरे भाई, श्रृंखला कहते हैं। इस चैप्टर से भी आपका एक से दो नंबर तक का सवाल पूछा जाएगा और पूछा भी गया है, 2022 में भी पूछा गया है और 2023 में भी आपसे पूछा गया है। ये जो सवाल है आपका, ये सवाल आपका डाइस से रिलेटेड है, बड़ा आसान सा सवाल है। अपोजिट फलक पे जो नंबर होता है वो आपको ज्ञात करना होता है इसमें, ठीक है। आ जाइए नेक्स्ट वाले पे आते हैं। नेक्स्ट वाला देखोगे तो सिलोलिज्म कहते हैं इसको, सिलॉक्स कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, सिलोलिज्म कहते हैं। ये भी सवाल आपसे पूछा गया, ये भी एक चैप्टर ऐड करना है। और दूसरा, अगर हम लोग बात करें सिटिंग अरेंजमेंट के बारे में, सिटिंग अरेंजमेंट और पजल से भी रिलेटेड हमारे पास सवाल पूछे गए हैं। तो सिटिंग अरेंजमेंट पजल हो गया आपका, फिर दूसरा आपका सिलोलिज्म हो गया। इस सिलोलिज्म वाले में बहुत सारे टाइप्स होते हैं और सिटिंग अरेंजमेंट पजल में भी बहुत सारे टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस होते हैं। जितना छोटा सिटिंग अरेंजमेंट या पजल होगा उतना ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है, जितना बड़ा होता है इन्फॉर्मेशन उसमें ज़्यादा होता है और बनाने में ज़्यादा आसानी होती है। लेकिन कब, जब आपका पढ़ने का स्पीड, बनाने का स्पीड, सोचने का स्पीड, जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक ये सब स्पीड जो है, ये सब स्किल जो है, बनाने का तरीका जो है वो बिल्डअप नहीं हो पाएगा। चलिए दूसरा जो है आपका, ये सारा का सारा कुछ अब आप समझ गए। अब चैप्टर कौन-कौन सा है ये मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। अब इस बार जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो चैप्टर है वो पूछे जाने की कौन सी संभावना है, कौन सा चैप्टर से। अब इस बार जो 2000 आपका 24 में जो चैप्टर आपसे पूछा जाएगा वो एकदम नोट कर लेना। सबसे पहले आपका मैथमेटिकल ऑपरेशन, ठीक है, मैथमेटिकल ऑपरेशन आपसे सवाल ज्यादातर आपसे पूछा जाने वाला है, ठीक है। दूसरा ब्लड रिलेशन का भी सवाल होगा, ब्लड रिलेशन का भी सवाल होने वाला है, ठीक है। तीसरा जो आपका सवाल होगा वो सिलॉक्स से भी होगा, सिलो सिलोलिज्म से भी होगा। चौथा आपका सिटिंग अरेंजमेंट और फिर आपका पजल भी होने वाला है, ठीक है। पांचवा जो है आपका वो आपका एनालॉगी से जितने भी टाइप हैं, जितने भी टाइप हैं आपके, वो सारे के सारे सवाल आपसे पूछे जाएंगे। फिर आपका सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है, सीरीज आपका क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और जितने भी आपके चैप्टर्स हैं, अगर आप सोच रहे हैं कि सर सिर्फ इतना चैप्टर पढ़ के हम किसी भी चीज़ को कंप्लीट कर लेंगे या फिर एक बार पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा, अगर आपके मन में ऐसा कुछ सवाल चल रहा है तो आप बिल्कुल भ्रम में हैं। पूछोगे सर भ्रम में कैसे हैं, तो मैं आपको बताता हूं। भ्रम में कहने का मतलब क्या होता है कि किसी भी चैप्टर में किसी भी चैप्टर में बहुत सारे टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस होते हैं, बहुत सारे टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, बहुत सारे टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस होते हैं। इसलिए मैं कहता हूं बार बार, मैं किसी भी वीडियो को स्टार्ट करने से पहले, कोई भी चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मैं बार बार यही बात कहता हूं कि सर एक चैप्टर नहीं होता, एक चैप्टर में बहुत सारे टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस होते हैं, मिनिमम चार से पाँच तो होते ही हैं टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस। इन सारे टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस को आपको देख के जाना है और उसी के बेसिस पे मॉक टेस्ट लगाना है। जिन लोगों का तैयारी हो चुका है या फिर फिफ्टी परसेंट के आसपास कंप्लीट है या फिर सिक्सटी परसेंट कंप्लीट है, वो लोग मॉक लगाना स्टार्ट कर दीजिए और फिर रिविजन भी करना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि जैसे जैसे आप किसी चीज़ों में आगे बढ़ते हैं तो पीछे वाली बात जो है वो आ, हम लोग भूल जाते हैं ना, तो वो नहीं भूलने के लिए मॉक टेस्ट और रिवीजन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है हमारा, ठीक है। सातवां जो है वो आपका डाइस से भी सवाल पूछा गया था, ठीक है। और आठवां जो है ये क्लॉक कैलेंडर भी रख लो, क्लॉक और कैलेंडर भी रख लो, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, नौवां जो है वो आपका डायरेक्शन टेस्ट का सवाल है, डायरेक्शन टेस्ट का सवाल है। ये सारा का सारा सवाल आपसे पूछा जाएगा, इस बात की गारंटी है। अब तुम जरा ध्यान से समझना कि ये सारे के सारे चैप्टर्स तो हो गए हैं, और भी बहुत सारे चैप्टर्स हैं जो आपको करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। एक बात और ध्यान देना कि दो हज़ार 2023 वाले में ज़्यादातर क्वेश्चन फिगर बेस्ड भी पूछे गए हैं, ज़्यादातर क्वेश्चंस फिगर बेस्ड भी पूछे गए हैं। और फिगर बेस्ड क्वेश्चन कहने का मतलब है कि भैया चार से पाँच सवाल आपके फिगर वाले होते हैं, तो थोड़ा सा उसमें टाइम टेकिंग हो जाता है अगर आप फर्स्ट ग्लैंस में नहीं पकड़ पाते हैं किसी भी चीज़ों को। तो इसके लिए ज़रूरी क्या है, रिवीजन और फिर आपका मॉक टेस्ट। अगर उससे भी पहले जो जो चैप्टर आपका कमज़ोर है, जो लोग नए हैं, जो लोग नए तरीके से तैयारी कर रहे हैं, जो लोग बिगिनर्स हैं, उनके लिए क्या करना है कि भैया वो सबसे पहले जो अपना चैप्टर नोट करे कि सर कौन-कौन सा चैप्टर इस बार पूछा जाएगा, चाहे वो मैथ्स हो, चाहे वो रीजनिंग हो, चाहे वो इंग्लिश हो, चाहे वो जीके जीएस हो, और कौन सा चैप्टर हमारा वीक है और कौन सा चैप्टर हमारा स्ट्रांग है। खैर, इसके लिए मैं बिल्कुल 60 डेज का कुछ ही देर में strategy प्लान लेकर आऊँगा और मैं बताऊंगा कि सर किस तरीके से हैंडल किया जा सकता है सारे प्रेशर को, सारे चैप्टर्स को, किस तरीके से मॉक टेस्ट लगाना है, कितना मॉक टेस्ट लगाना है, इन सारे बातों पे हम लोग बात करने वाले हैं। तो ये पूरा का पूरा हो गया। इससे भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमारा जो पीवाईक्यू सेशन है, हमारा जो पीवाईक्यू है वो आपका बस एक बुक से तैयारी करना है, जिसमें आपको सारे के सारे क्वेश्चन, सारे के सारे पीवाईक्यू जो है वो आपको चैप्टर वाइज मिल जाएंगे। क्या है, वो आपको चैप्टर वाइज मिल जाएंगे, वो आपको चैप्टर वाइज मिल जाएंगे, ठीक है। जब ये चैप्टर वाइज मिल जाएंगे तो कहाँ मिलेंगे भैया, तो ये किरण प्रकाशन का एक बुक आता है, किरण एसएससी रीजनिंग का या फिर मैथ्स का भी आता है।
इसमें आपको पूरा का पूरा मिल जाएगा। ये जो आपका बुक है वो मैं पूरा कंप्लीट तैयारी करा रहा हूँ, चाहे वो पेड कोर्स में हो चाहे फिर आपका कोई यूट्यूब पे सेशन हो। तो आप जाकर किरण का जो प्लेलिस्ट है उसको आप सर्च कर सकते हैं, वहाँ से चाहे वो सीपीओ का हो, चाहे वो किसी भी सीएचएसएल का हो, चाहे वो एसएससी सीजीएल का हो, सारे चीज़ों का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम लोग वहाँ बारीकी से डील करते हैं और विथ कंसेप्ट डील करते हैं। इसके बाद मैं आप लोगों के लिए एक छोटा सा गिफ्ट भी लाने वाला हूँ कि सर जो भी क्वेश्चन, जो भी क्लासेज आएगी, जो भी क्लासेज आएगी वो पूरा का पूरा चैप्टर वाइज आएगा। चैप्टर वाइज कहने का मतलब है कि आप लोग को अगर ये वीडियो मिला है या फिर आप लोगों ने क्लिक किया है तो उस बात का पूरा का पूरा फायदा आपको मिलना चाहिए कि इस वीडियो के बाद आपको कहीं भटकने की कोई आवश्यकता नहीं हो। कैसे सर? कि अगर आप, मैं चैप्टर वाइज यहाँ पे मैं स्टार्ट करता हूँ तो मान लो मैंने क्लॉक स्टार्ट किया, ठीक है, या फिर मैंने कैलेंडर स्टार्ट किया, कैलेंडर का वीडियो बहुत जल्द आने वाला है, तो इसको मैं कोशिश करूंगा कि सर एक क्लास में या फिर ये क्लास दो घंटे का हो या फिर तीन घंटे का हो, मैक्सिमम दो से तीन घंटे में जैसा ऐसा क्वेश्चंस पूछा गया उन सारे क्वेश्चंस के आधार पे टाइप्स ऑफ क्वेश्चन डील करना, कंसेप्ट बताना, सब कुछ एक ही क्लास में मैं डील करूंगा। तो इस बात पे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे और स्ट्रेटजी प्लान भी आप लोग के लिए लेकर आते हैं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक बार शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लीजिएगा और, और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, जिसका लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। हम लोग मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।